दोस्तों नमस्कर हजारों दोस्त लाखों दोस्त हैं आप जैसे जो मेरे वीडियो देखते हैं जिसमें हजारों तो कमेंट भी करते हैं सारे वीडियो को अगर मैं लगा लो है कि एक सब्सक्राइब करने वाले भी लाखों हैं और लाइक भी हजारों है ऐसे हजारों लाइक हजारों कमेंट जो बहुत अच्छे कमेंट जो उत्सा बढ़ाने वाले मेरा जो मिझे बहुत सहर देने वाले जो इश्वर के भक्त जो सदाचारी इतने सारे दोस्त मुझे मुझे शुक्रिया रहे कल की भगवान आपके कारण एक मेरा नया परिवार बना इनी परिवार में तीन ऐसे लोग भी हैं जो मुझे थोड़ा असब भासा में लिखने तीन लाखों लोगों ने देखा हजारों ने लाइक किया हजारों कमेंट करे इतने सारे वीडियो में कुल तीन ऐसे हैं जिनको शायद मैं अच्छा नहीं लग रहा हूंगा मेरे वीडियो उनका भी थैंक्यू धन्यवाद क्योंकि उन्होंने भी समय दिया और मेरे वीडियो देखे तब कुछ लिखा होगा उनका उनका पर नाम तो अब ही मैं यह वीडियो सर्फ इसले नहीं बनाया है यह तो धन्यवाद देने के लिए कि इतने लाखों में कुछ ऐसे भी होते ही है जो पसंद नापसंद को जरूरी नहीं है तो इस पर मैं छोटी से बात ही कहने चाहूंगा कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको देखने मा परिवार में भी ओपिस में भी कई जगें आपको किसी को देखके एक अजीव सी अच्छा होता है इरिटेशन नहीं होता मतलब उससे कुछ लोगों में ऐसा चुम्ब की प्रभाव होता है जिनके साथ हम आसानी से जुड़े रहते हैं और के साथ जुड़ना और भी अच्छा होता है जिनके अंदर एक चुम्ब की प्रभाव होता है आप महसूस करना अपने आसपास परिवार में ऑफिस में पॉली स्कूल ज और यह कुछ भी नहीं किया उनको देखके I just होते हैं कुछ लोग एसे कुछ लोग जिनसे मिलके आप एनरजी में भर जाते हुँ ऐसे भी होते हैं जिनसे बात करके आप एनर्जी में भर जाते हों कुछ ऐसे भी होते हैं जिनसे मिलके आप एनर्जी से खाली हो जाते हैं कई कई दिन तक चुपती रहती है तो आपको पता भी नहीं कोई आप से क्या ले गया आप से कोई आपकी एनर्जी ले गया इस बात प नहीं करने कुछ भी और एक व्यक्ति ऐसा जिस से आप मिले वो आपके अंदर एदय भर गया या कि प्यार से तो से हमारा रिष्टा ऐसा है कि इस वर से जब भी आप नाम लोगे, प्यार करोगे, कुछ भी सोचोगे, एनर्जी से फुल वर जाओगे अगला वीडियो में यह बनाऊए कि हमारे कौन-कौन से काल में सतियोग त्रेता द्वापर कल्योग में लड़कियों के परती अत्यचार हुआ भून अत्या हुई उनको पैदा नहीं होने दिया यह कौन-कौन से काल से ऐसा अत्यचार होता आया है इस पर आप भी मुझे कमेंट की जगा ताकि मुझे बता सकूं कि कल की अवतार की रूप मे में तो अती ही है तो उस्तों कमेंट करके बताएं कि मैं क्या-क्या पॉइंट सामिल करूं उसमें ताकि आपको भी पता चलते कि सच में रिशर्च क्या कहती है जैवरूस्त थैंक्यू